नमस्कार दोस्तों, हर चुनाव में mugal kal का कोई ना कोई बादशाह भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट को मुख्यमंत्री बनने में मदद करता है। इस बार महाराष्ट्र में चुनाव है। कुछ लोगों ने फोन पर गुजरात में पैदा हुए mugal shasak aurangzeb का स्टेटस लगा लिया और बवाल हो गया। इस बार महाराष्ट्र में भारतीय जनता पार्टी के चुनाव प्रचार समिति के अध्यक्ष औरंगज़ेब ही होने वाले हैं, ये तय है।
Aurangzeb की औलादें पैदा हुई है जो औरंगज़ेब का फोटो दिखाते हैं, औरंगज़ेब का स्टेटस रखते हैं।
तो फिर ये गोडसे की औलाद कौन है बोलो हमको?
हर राज्य और जिले के लिए बिल्कुल अलग-अलग मुगल बादशाह सेट है। जैसे उत्तर प्रदेश, बिहार और राजस्थान के लिए बाबर और अकबर फिक्स है, वैसे ही महाराष्ट्र के लिए औरंगज़ेब का चयन किया गया है। तो आज के वीडियो में हम जानेंगे कि जिस औरंगज़ेब के बारे में ये बताया जाता है कि वो रोज जब तक दस हजार ब्राह्मणों के जनेऊ नहीं देख लेता था तब तक खाना नहीं खाता था, तो क्या औरंगज़ेब इतना ही खतरनाक था? अगर वो रोज दस हजार ब्राह्मणों की हत्या करता था तो फिर उनचास साल उसने राज किया, इतने सालों में कितने ब्राह्मणों को मार डाला? औरंगज़ेब मंदिर क्यों तोड़ता था? जब वो मंदिर तोड़ता था तो फिर मंदिर बनवाता क्यों था? जब औरंगज़ेब ने संगीत पर बैन लगा दिया था तो फिर वो सबसे अच्छा वीणा कैसे बजा लेता था? जब वो हिंदुओं पर जजिया कर लगाता था तो फिर उसके सेनापति राजपूत कैसे थे? औरंगज़ेब और मराठों का वो क्या किस्सा था जिसे आप महाराष्ट्र में जिंदा करके हिंदुत्व वाली पार्टी वोटों का शिकार करने के लिए तैयार बैठी है? तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों, मुगलों की कहानी शुरू होती है बाबर से। बाबर का लड़का हुमायूं, हुमायूं का लड़का अकबर, अकबर का लड़का जहांगीर, जहांगीर का लड़का शाहजहां और शाहजहां का लड़का हुआ औरंगज़ेब। औरंगज़ेब की मां का नाम था मुमताज। हाँ, वही मुमताज जिनके नाम पर शाहजहां ने ताजमहल बनवाया था। वो औरंगज़ेब मुमताज के छठवें लड़के का नाम था। औरंगज़ेब को शाहजहां बहुत इधर-उधर युद्धों में रखा करते थे, बहुत जगहों का सूबेदार बनाया, लेकिन औरंगज़ेब को तो बादशाह बनना था। औरंगज़ेब ने अपने पिता शाहजहां को बंदी बना लिया, भाई दारा शिकोह को विश्वासघात के आरोप में फांसी पर लटका दिया और खुद दिल्ली में ताज पहन लिया। आज के भी नेता लोग कुछ ऐसा ही करते हैं, बस लोकतंत्र है तो फांसी पर नहीं लटका सकते, लेकिन रास्ते से जरूर हटाते हैं। उदाहरण आपके सामने, औरंगज़ेब ने अकबर से ज्यादा मुगल सीमाओं का विस्तार किया, लेकिन मराठों ने औरंगज़ेब की नाक में दम कर रखा था। हाँ, बिल्कुल सही पकड़े, वही मराठे जो महाराष्ट्र में है। अब आपको औरंगज़ेब की डीपी और बवाल की क्रोनोलॉजी समझ में आने लगी होगी दोस्तों। अंग्रेजों ने औरंगज़ेब को कैसे इस्तेमाल किया, अब बात आती है कि औरंगज़ेब कैसा था, ये दुनिया को किसने बताया? दोस्तों, औरंगज़ेब पर बहुत कुछ लिखा गया। इतिहासकारों के नए नवीन शोध बताते हैं कि औरंगज़ेब की ये छवि ब्रिटिश इतिहासकारों ने भारत में हिंदू मुसलमान को बांटने के लिए गढ़ी, क्योंकि अंग्रेजों की रणनीति ही बंटवारे की थी। वो भारतीय इतिहास को हिंदू मुसलमान के धार्मिक चश्मे से देखना चाहते थे।
इसीलिए उन्होंने भारतीय इतिहास के प्राचीन काल और मध्यकाल को हिंदू और मुस्लिम काल कहा, लेकिन अपने ब्रिटिश काल को ईसाई काल कहने के बजाय ब्रिटिश काल ही कहा। इसी तर्ज पर मराठी छत्रपति शिवाजी को एक हिंदू शासक के रूप में पेश किया और औरंगजेब के साथ उनके लंबे समय तक चले संघर्ष को हिंदू बनाम मुस्लिम संघर्ष बना दिया, जबकि शिवाजी की सेना में मुसलमान और औरंगजेब की सेना में हिंदू बहुत बड़ी संख्या में थे और दोनों के बीच संघर्ष का आधार सत्ता और अधिकार था, धर्म नहीं। दोस्तों, दूसरे मुगल शासकों की तुलना में औरंगजेब के शासनकाल में सबसे ज्यादा हिंदू उसका शासन संभालने में मदद करते थे। ऐतिहासिक तथ्य बताते हैं कि औरंगजेब 15 करोड़ लोगों पर शासन करता था। उसके पिता शाहजहां के शासनकाल में सेना के तमाम पदों और दरबार के दूसरे अहम पदों पर हिंदुओं की तादाद 24 फीसदी थी, जो औरंगजेब के समय में 33 फीसदी तक हो गई थी। औरंगजेब की सेना में वरिष्ठ पदों पर बड़ी संख्या में कई राजपूत नियुक्त किए गए थे। दोस्तों, मराठों और सिखों के खिलाफ औरंगजेब के हमले को धार्मिक चश्मे से देखा जाता है, लेकिन ये बताते वक्त इस बात की उपेक्षा कर दी जाती है कि तब युद्ध क्षेत्र में मुगल सेना की कमान अक्सर राजपूत सेनापतियों के हाथ में ही होती थी। मारवाड़ के राजा जसवंत सिंह औरंगजेब की सेना में बतौर सेनापति शामिल थे। जजिया कर, अब बात जजिया कर पर भी कर लेते, क्योंकि जजिया कर के बारे में औरंगजेब से जुड़ी हुई कहानियां बहुत सारी कही जाती हैं। दोस्तों, जो जजिया कर अकबर ने राजपूत कन्या जोधा से विवाह करने के बाद खत्म कर दिया था, वो कर दोबारा औरंगजेब ने लगाया। जजिया कर मुस्लिम राज्य में रहने वाले गैर मुस्लिमों से वसूला जाता था। औरंगजेब के अत्याचार की कहानी बताते हुए पूरे जजिया कर के बारे में कभी नहीं बताया गया, क्योंकि यह उच्च वर्ग को इस कर से छूट थी। इतिहासकारों के मुताबिक जजिया कर उस समय के हिसाब से था। इसके तीन स्तर थे और इसका निर्धारण संबंधित व्यक्ति की आमदनी से होता था। इस कर के कुछ अपवाद भी थे। गरीबों, बेरोजगारों और शारीरिक रूप से अशक्त लोग इसके दायरे से बाहर थे। इनके अलावा हिंदुओं की वर्ण व्यवस्था में सबसे ऊपर आने वाले ब्राह्मण और सरकारी अधिकारी भी इससे बाहर थे। मुसलमानों के ऊपर लगने वाला ऐसा धार्मिक कर ज़कात था जो हर अमीर मुसलमान को देना जरूरी होता था। आज के हिसाब से जजिया कर एक पक्षपाती कर है, क्योंकि इसमें हिंदुओं को 5% और मुसलमानों को 2.5% कर चुकाना होता था। इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन औरंगजेब के बारे में ये बताते समय हिंदू मुसलमान को बांटने वाले मुसलमानों पर लगने वाले ज़कात के बारे में छिपा ले जाते हैं। आधुनिक मूल्यों के मानदंडों पर जजिया एक पक्षपाती व्यवस्था थी। राष्ट्र, धर्म और जाति के आधार पर इस तरह के भेद नहीं कर सकते। इसीलिए जब हम 17वीं शताब्दी की व्यवस्था को आधुनिक राष्ट्रों के पैमानों पर इसे देखते हैं तो ये अराजक व्यवस्था लग सकती है। लेकिन औरंगजेब के समय ऐसा नहीं था।
उस दौर में उसके दूसरे उदाहरण भी मिलते हैं, जैसे मराठों ने दक्षिण के एक बड़े हिस्से में मुगलों को बेदखल कर दिया था। उनकी कर व्यवस्था भी तकरीबन इसी स्तर की पक्षपाती थी। वो मुसलमानों से ज़कात वसूलते थे और हिंदू आबादी इस तरह किसी भी व्यवस्था से बाहर थी। जैसे आज भारत हिंदू मुसलमान सबका है, लेकिन यह पक्षपाती ही है कि हिंदू धर्मगुरु भारत को हिंदू राष्ट्र बनाने की बात खुले मंचों से कहते हैं। इस पर सरकारें कुछ नहीं बोलती, लेकिन अगर कोई मुसलमान भारत को मुस्लिम कंट्री बनाने की बात कह दे तो क्या होगा, वो मुझे बताने की जरूरत भी नहीं है। क्या औरंगजेब मंदिर तोड़ता था? दोस्तों, अब बात आती है कि औरंगजेब मंदिरों को क्यों तोड़ता था, उसको मंदिरों से आखिर क्या दुश्मनी थी? तो सच ये है कि औरंगजेब ने जितने मंदिर तोड़वाए उससे कहीं ज्यादा बनवाए भी। जी हाँ, विश्व प्रसिद्ध इतिहासकार रिचर्ड ईटन के मुताबिक mugal kal में मंदिरों को ढहाना एक दुर्लभ घटना हुआ करती थी और जब भी ऐसा हुआ करता था तो उसके कारण राजनीतिक रहे। ईटन के मुताबिक वही मंदिर तोड़े गए जिनमें विद्रोहियों को शरण मिलती थी या जिन मंदिरों से औरंगजेब की खिलाफत करने वालों को मदद होती थी। ईटन के मुताबिक उस समय मंदिर तोड़ने का कोई धार्मिक उद्देश्य नहीं होता था। इसको आज के हिसाब से अगर आप देखेंगे तो ये ठीक वैसा ही हो सकता है जैसे गोल्डन टेम्पल में खालिस्तानियों के छिपे होने की वजह से इंदिरा गांधी ने ऑपरेशन ब्लू स्टार चलाया था। अब इस बेसिस पर इंदिरा गांधी को इतिहास सिख विरोधी गुरुद्वारा तोड़ने वाली भी कह सकता है, लेकिन सच क्या था वो आप जान रहे हैं। किंग्स कॉलेज लंदन की इतिहासकार कैथरीन बटलर तो यहां तक कहती हैं कि औरंगजेब ने जितने मंदिर तोड़े उससे ज्यादा मंदिर बनवाए थे। हम्म, कैथरीन फ्रैंक, एम अतहर अली और जलालुद्दीन जैसे विद्वान इस तरफ भी इशारा करते हुए कहते हैं कि औरंगजेब ने कई हिंदू मंदिरों को अनुदान भी दिया था, जिनमें बनारस का जंगमबाड़ी मठ, चित्रकूट का बालाजी मंदिर, इलाहाबाद का सोमेश्वर नाथ महादेव मंदिर और गुवाहाटी का उमानंद मंदिर सबसे जाने पहचाने सबके नाम हैं। जिस mugal kal में मंदिरों को तोड़े जाने की बात इतनी ज्यादा प्रचलन में है, उसमें हिंदुओं द्वारा लिखित किताबों में विशेष जिक्र नहीं मिलता। 18वीं शताब्दी में जब सल्तनत खत्म हो गई तब भी इस बात का कहीं जिक्र नहीं मिलता। मुगल शासकों द्वारा हिंदू मंदिर तोड़े जाने का मुद्दा भारत में 1980 और 1990 के बाद गर्म होना शुरू हुआ था। अब बात संगीत की भी कर लेते हैं कि क्या सच में औरंगजेब ने संगीत पर बैन लगा दिया था? तो दोस्तों, औरंगजेब को कट्टरपंथी साबित करने की कोशिश में एक बड़ा तर्क ये भी दिया जाता है कि औरंगजेब ने संगीत पर प्रतिबंध लगा दिया था, लेकिन ये बात सही नहीं है। इतिहासकार कैथरीन बताती हैं कि सल्तनत में तो क्या, संगीत पर उन्होंने अपने दरबार में भी प्रतिबंध नहीं लगाया था। औरंगजेब ने जिस दिन राजगद्दी संभाली थी उसी दिन से हर साल उस दिन उत्सव में खूब नाच गाना होता था। कुछ रचना में औरंगजेब नाम शामिल है जो बताता है कि उसके शासनकाल में संगीत को संरक्षण हासिल था। कुछ ऐतिहासिक तथ्य इस बात की तरफ भी इशारा करते हैं कि औरंगजेब खुद संगीत का अच्छा जानकार था। मिरात आलम में बख्तार खान ने लिखा है कि औरंगजेब को संगीत का विशारदों जैसा ज्ञान था। मुगल विद्वान फकीरुल्लाह ने राग दर्पण नाम के दस्तावेज में औरंगजेब के पसंदीदा गायकों और वादकों के नाम दर्ज किए हैं। औरंगजेब को अपने बेटों में आजम शाह बहुत प्रिय था। कहते हैं कि आजम शाह अपने पिता के जीवन काल में ही निपुण संगीतकार बन चुका था। अगर औरंगजेब ने संगीत पर प्रतिबंध लगा दिया था तो फिर उसके समय में ही सबसे ज्यादा संगीत की किताबें क्यों लिखी गई? दक्षिण में मराठों ने औरंगजेब की बैंड बजा रखी थी। औरंगजेब चाहता था कि उसका शासन पूरे दक्षिण भारत पर हो, लेकिन मराठों की बहादुरी के आगे उसको घुटने टेकने पड़ गए। सोलह में औरंगजेब स्वयं सेना को लेकर के दक्षिण भाग गया। आखिर 25 साल तक उसने वहीं पर अपना अभियान चलाया। 50 सालों तक शासन करने के बाद मृत्यु दक्षिण के अहमदाबाद में 3 मार्च सन 1707 ईस्वी में हो गई। औरंगजेब के बारे में ये भी कहते हैं कि वो भोग विलासता में डूबा हुआ शासक था, लेकिन इतिहासकार एक तथ्य और बताते हैं कि वो कुरान की प्रतियां लिखकर और टोपियां सिलकर जो पैसे इकट्ठा किया करता था, उसने कहा था, यानी औरंगजेब ने कहा था कि उनका अंतिम संस्कार उसी पैसों से किया जाए। औरंगजेब की कब्र आज भी औरंगाबाद जिले के खुलदाबाद में है। दोस्तों, ब्रिटिश हुकूमत ये बहुत अच्छे से जानती थी कि अगर भारत में राज करना है तो फिर हिंदू और मुसलमान को बांटना पड़ेगा, और उन्होंने बड़ी चालाकी से बांटा भी। राजा जब राज करता है तो उसके निर्णय कुछ लोगों को पसंद आते हैं, कुछ लोगों को नहीं आते हैं। औरंगजेब के बारे में कहा जाता है कि उसने सारे मंदिर तहस नहस करवा दिए थे, लेकिन इतिहासकार ईटन कहते हैं कि जिन मंदिरों को तोड़ा गया उनकी संख्या पंद्रह से ज्यादा नहीं थी, और मंदिर तोड़ने का कारण धार्मिक कभी नहीं रहा। और हाँ दोस्तों, एक और बात है, जो लोग कहते हैं कि औरंगजेब मंदिर तोड़कर रोज दस हजार ब्राह्मणों को मारता था, तो भड़किए मत। उनसे सवाल कीजिए कि एक दिन दस हजार के हिसाब से एक साल में छत्तीस लाख ब्राह्मण हुए और औरंगजेब ने राज किया उनचास साल, तो साल में छत्तीस लाख को निपटाता था, तो उनचास साल में कितने हुए? हिसाब जोड़ करके जरा कमेंट में लिखिएगा, और याद रखिएगा वो पंद्रह करोड़ प्रजा पर राज करता था। तो दोस्तों, बहकावे में मत आइए, थोड़ा पढ़ाई लिखाई भी कीजिए। औरंगजेब का वीडियो किसी भड़काने वाले के पास नहीं है, वीडियो छोड़ दीजिए, फोटो तक नहीं है, सिर्फ एक पेंटिंग ही है। इसीलिए अंग्रेजों के चमचों के लिखे हुए इतिहास के अलावा भी दूसरे इतिहासकारों को भी पढ़िए। ये लड़ने का विषय नहीं है, ये पढ़ने का विषय है, ये समझने का विषय है, ये जानकारी का विषय है। नमस्कार, चलते हैं, राम राम, दुआ सलाम, जय हिंद।